पप जी बयान होने पर फ्रीफायर वोले चाचा बोल रहे है आजो फ्रीफायर कहलते बेटा वो कोई लड़की नहीं है जो एक बार छोड़के चली गई तो हम दूसरी पकड़ लेंगे सच्चे दिन से चाते है इसलिए बेटा वो आपस आएगा ने जा चुका है कि बेटा प इसलिए जाने दिया ओम होती तो हातों में होती हम फ्रीफायर वाले जिना कि हम फ्रीफायर वाले जिना हमें पापा की परीज़े नहीं एडबलू एम से महबत है तुम में रिपीट पीछे मेरी कितनी भी बुराई करो मुझे कोई फरक नहीं पढ़ता मैं अपने कान बंद कर लूगा आठे मीच लूगा और मेरे सामने आओ तो अपनी ओकात में रहके बात करना वरना गले में हाट डालूआ और जुबान खिंद ये जो नजरे दिखा रहे हो, नजरे जुका देंगे, पता नहीं चलेगा, और ज़रा अपनी हद में रहना, वरना घर से उठा लेंगे, पता नहीं चलेगा एक दूसरे को उल्टे जवाब, तो बच्चे देते हैं, हम, हम तो सामने वाले को इगनोर करते हैं मेरे दुश्मनों को लंबी उम्र दे, ताकि वो मेरी कामियाबी देख सके हैं हम से मिलने आओं तो अपने कलेजे की आग को ठंडा करके आना, वरना हम तो सो नुम्मर की गाड़ी में बैट कर जाएंगे, लेकिन तुम एक सो आठ में लेट कर जाओगे तुम कहते हो कि तुमारा स्क्वाइड बहुत खतरनाक है, कि तुम कहते हो तुमारा स्क्वाइड बहुत खतरनाक है, कभी फ्री फैर वाले बंदे से मिलके देखो, वो अकेला ही तुमारी स्क्वाइड का बाप है अरे यार बस इतनी सी बात अगर आपको पबजी पसंदे तो रेड कलर का दिल और अगर आपको फ्री फायर पसंदे तो ब्लू कलर का दिल कमेंट में भर दो जिसको सबसे जादा जो पसंदे और देखते हैं कि कौन जीतता है